हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence tutor में। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian coast guard, Navik, GD, DB और Yantrik के बच्चों के लिए फिजिक्स यानी आपके भौतिकी के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। यह आपके फिजिक्स का लेक्चर नंबर ट्वेंटी होगा। इससे पहले हमने आपके लिए नाइनटीन और भी लेक्चर्स को दिया है, तो जिन्होंने भी अभी तक उन सभी लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन की ओर बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following is best conductor of electricity. इन सबों में से कौन सा ऐसा आपका जो भी आपके दिए गए ऑप्शंस हैं वो सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी को दर्शाते हैं, यानी कौन सा इसमें से सबसे अच्छा विद्युत चालक हो, होगा। ठीक है, तो देखिए पहला ऑप्शन आपका ऑर्डिनरी वाटर, फिर नेक्स्ट है सी वाटर, बॉइल्ड वाटर और डिस्टिल वाटर। तो सबसे पहले तो आपको इसमें से कुछ ऑप्शन हटा ही देना चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसे डिस्टिल वाटर हो गया, डिस्टिल वाटर क्या होता है? डिस्टिल वाटर एक bad conductor conductor of electricity होता है। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारे मिनरल्स जो होते हैं, बहुत सारे आयंस को छान कर हटा दिया जाता है और जिस कारण से ये क्या होता है, अच्छे विद्युत चालक नहीं हो पाते। ठीक है, लेकिन जो आपका सी वाटर होता है ये क्या होता है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है और कहें तो best conductor conductor of electricity होता है। क्यों? क्योंकि इसके पास more number of sodium and आपके जो आपके क्लोरीन आयन होते हैं, सोडियम और क्लोरीन आयन ज़्यादा हो जाते हैं, इस कारण से क्या होता है, ये बेस्ट कंडक्टर हो जाता है इलेक्ट्रिसिटी का। या फिर सिंपली कहें तो इनके पास आयंस का जो संख्या होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, इस कारण से ये बहुत ज़्यादा विद्युत चालक अच्छे से हो पाते हैं। ठीक है, तो क्या होगा आंसर आपका, which of the following is best conductor conductor of electricity, तो सी वाटर। ठीक है, सी वाटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The charcoal use to decolourise raw sugar is, जो आपके कच्ची चीनी यानी कच्ची चीनी को डिकलराइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला चारकोल है, यानी किस चारकोल से हम कच्ची चीनी को यानी आपके रॉ शुगर को क्या करते हैं, डिकलराइज करते हैं। ठीक है, तो देखिए आपको याद होना चाहिए या फिर आपको पहले भी पढ़ा होगा अगर, तो ये वुड चारकोल जो होता है, लकड़ी का बना हुआ जो चारकोल होता है, लकड़ी का बना हुआ जो कोयला होता है, उससे हम क्या करते हैं, आपके रॉ शुगर को डिकलराइज करने के, के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो क्या होगा option number D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस कुछ कुछ क्वेश्चन जो आपको अभी हम बताएंगे इस वीडियो में और आगे भी कुछ वीडियो तक, उसमें ज़्यादा रीजन्स आपको नहीं जानने हैं, सिंपली आपके आंसर जानिए, बस आपको उतना ही वो काम देगा। ठीक है, जितने जिसके जिसके रीजन जानने हैं वो हम आपको बताते चलेंगे और आपको पता भी होगा कि इससे पिछले वीडियो में भी हमने जो भी क्वेश्चंस करवाए हैं जिनके रीजन्स आपको जानने हैं उन सभी के रीजन्स हमने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, bleaching powder is made from, bleaching powder किससे बना होता है? तो याद रखिएगा बच्चे कि ब्लीचिंग पाउडर जो होते हैं वो लाइम और क्लोरीन से बना होता है। किससे? ब्लीचिंग पाउडर लाइम और क्लोरीन से बना होता है। ठीक है, तो देखिए आपको बता दें कि C A O H whole twice, ये क्या है आपका लाइम है, प्लस सी एल टू, इससे मिलकर क्या बनाता है बच्चे आपका ब्लीचिंग पाउडर। क्या होता है bleaching powder? C A O C A O C L two, या फिर आप इसे भी ऐसे भी लिख सकते हैं सी ए ओ और क्या लिख सकते हैं यहाँ पे C L plus H two O. तो ये क्या होता है आपका ब्लीचिंग, ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है। तो आपको ब्लीचिंग पाउडर किससे बना होता है, ब्लीचिंग पाउडर जो बना होता है वो बना होता है आपका calcium hydroxide plus chlorine gas, यानी कहने का मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी लाइम प्लस क्लोरीन को मिलके आपका ब्लीचिंग पाउडर बना होता है, ठीक है। तो क्या होगा, option number D is the right answer, lime, lime and chlorine. Next question आपका, the element required for solar energy conversion, यानी किस एलिमेंट से हम सोलर एनर्जी का कन्वर्जन करते हैं। तो याद रखिएगा जो आपका एलिमेंट यूज किया जाता है सोलर एनर्जी कन्वर्जन में वो होता है बच्चे आपका कौन सा, वो होता है बच्चे आपका सिलिकॉन। क्या होता है, सिलिकॉन, ठीक है। तो चलिए बच्चे क्या पढ़ रहे थे, the element required for solar energy conversion. आपके सोलर एनर्जी के कन्वर्जन के लिए कौन से एलिमेंट का यूज किया जाता है, तो वो होता है बच्चे आपका सिलिकॉन, यानी सिलिकॉन से हम क्या करते हैं, सोलर एनर्जी का क्या करते हैं, कन्वर्जन करते हैं, ठीक है। सोलर एनर्जी को चेंज करते हैं दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है आपका क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका the gas usually caused explosion in coal mines, यानी किस गैस का, यानी किस गैस को यूज किया जाता है कोल माइंस में एक्सप्लोजन करवाने के लिए, यानी विस्फोट करवाने के लिए। गैस आमतौर पर कोयले खदानों में विस्फोट का कारण बनती है, तो आखिर वो कौन सा गैस होता है, क्या होता है जिस कारण से आपका जो कोयला का खदान होता है वो उसमें क्या होता है आपका एक्सप्लोजन कॉज होता है। The gas usually causing explosion in coal mines, यानी आपको कोयले के खदान में कहा जा रहा है क्वेश्चन में सिंपली कि कोयले के खदान में कौन सा गैस के कारण क्या होता है आपका विस्फोट हो पाता है या फिर विस्फोट होता है। तो याद रखिएगा मीथेन गैस के कारण क्या होता है, मीथेन गैस के कारण कोयले के खदान में विस्फोट होता है। और मीथेन गैस को हम मार्सी क्या कहते हैं, मार्सी गैस भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये हो जाओ, क्योंकि ये जो गैस होता है बच्चे ये मार्सी, मार्सी लैंड यानी दलदली एरिया में पाया जाता है, ठीक है। तो gas usually cause explosion in coal mines is methane gas, यानी मीथेन गैस के कारण ही कोल माइंस में एक्सप्लोजन होता है। और मीथेन गैस को मार्सी गैस भी कहते हैं क्योंकि ये आपका मार्सी लैंड में पाया जाता है, यानी दलदली एरिया में पाया जाता है, ठीक है। तो चलिए बच्चे ये कुछ पांच क्वेश्चंस थे आपके। इसी तरह आपको जल्दी जल्दी और भी कुछ क्वेश्चंस करवा दिए जाएंगे, बहुत कम कम आपके उसमें टाइम दिया जाएगा। कहने का मतलब आपके बहुत जो टाइम पीरियड होगा आपकी वीडियो का वो बहुत कम कम का वीडियो, कम कम वीडियो का टाइम लगेगा, लगभग पाँच मिनट छः मिनट के अंदर ही आपको हम सभी क्वेश्चंस को करवाते चलेंगे, क्योंकि इसके बाद जो भी क्वेश्चंस लगभग पढ़ने हैं उनके रीजंस आपको ज़्यादा नहीं जानने हैं। तो जो अगर बीच बीच में जानना भी पड़ेगा, जैसे हमने आपको इसके रीजंस बताया है अभी, जैसे आपके ये जो क्वेश्चंस थे ब्लीचिंग पाउडर के इसके रीजंस दिया है हमने, तो जिसके जिसके रीजन जरूरत होंगे आपको हम बताते चलेंगे और जिसके नहीं जरूरत होंगे आप सिंपली उसको याद करते चलिएगा। तो चलिए बच्चे वीडियो को यहीं पर रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताइएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।